हेलो गाइस, वेलकम टू माई चैनल, क्राफ्टिविटी नेवर बिफोर, आज हम थ्री डाइस बनाएंगे, भी वेस माटिरियल्स है, पहले डाइ के लिए हमें एसी केरी बेक चाहिए, और हेवी बोन, इसे फोल्ड करना है, और कट कर लेना है, आफ्टर इसमें, लीफ का शेप ड्रो करके, कट कर लेना है, अब दो पीस बनाएंगे, यह जाडू वाली स्टिक है, और यह वायर है, वायर को इस तरह से फोल्ड करके, स्टिक पर चिटका देना है, फिर ग्लू लगाके, इसको लीफ के उपर स्टिक कर देना है, कर देना है, यह जाडू झाली स्टिक है, यह जाडू झाली स्टिक है, पूरे लीफ पर अच्छी तरह से ग्लू लगाके देना है, हमारा लीफ तयार है, इसे हम फोर फाई लीफ तयार कर लेंगे, अब इस पर हमारे मन पसंद बहुत डिजाइन्स को ड्रो कर लेंगे, कर देना है, कर देना है, जाडू झाली स्टिक है, मैंने अपने अकोडिंग डिजाइन्स बनाए हैं आप चाहे तो अपने माइन के अकोडिंग डिजाइन बना सकते हैं हम रेंडमली कोई भी पैटन ड्रो कर सकते हैं इसमें फ्लावर बना हुआ था तो मैंने नीचे ही डिजाइन किया है सारे स्टिक्स को इस तरह से ब्राउन कलर कर देंगे अब हमारा पहला डाई बिल्कुल रेडी है कार्ट बोर्ट पर वोल पुट्टी लगा कर मैंने इसको तयार किया है अब टेंसिल की हेल्प से हम इस पर रफ स्केच बना लेंगे न्यूस पेपर को वोटर में विगोकर ये रेडी किया है अब इसमें वाइट ग्लू और कलर मिक्स करेंगे जब मैं ये बना रही थी तो लाइट चली गई थी इसलिए ब्लू कलर मैंने शूट नहीं किया है थोड़ा थोड़ा करके इस तरह से बोट पर लगाते जाना है कलर सम रेंडमली अपने इसाब से लगा सकते है कलर सम रहीं किया है पिंटिंग की सैट की लेन में हमें ड्राउन कलर करना है यह हमारा दूसरा डाई भी बिल्कुल रेडी है थर्ड डाई में मेरे पास यह बॉक्स पड़े हुए थे मेडिसिन के बॉक्स है और यह पेपर है ब्राउन कलर का पेपर को पूरी तरह से बॉक्स पर रेप कर देना है फेविकॉल के हेल्प से प्राउन के बॉक्स प्राउन के बॉक्स मैंने ऐसे नाइन बॉक्स बनाए है अब हर एक बॉक्स पर रेन्नमली पैटन ड्रो करेंगे तरह से बॉक्स पर रेन्नमली तरह से बॉक्स कर दो कर दो कर दो कर दो अब हम ब्लेक कलर के स्ट्रिंग से ट्री स्टेशल्स बनाएंगे अब सारी चीजों को इस तरह से हम ब्लेक करेंगे अब सारी चीजों को इस तरह से हम पेस्ट करते जाएंगे पिछे की सैट से हेंग करने के लिए इस तरह से ब्लेक स्ट्रिंग लगाना है और नीचे टैजल्स लगाने है प्लीस लाइच एंशे वीडियो और शब्सक्राइब आवर चैनल